जै जै शीराधे एक सादक ने भाई जी से पत्र विभार के द्वारा प्रश्ण किया कि वेराग और भजन कैसे हो। भाई जी ने लिखा हर समय वेराग बना रहे तथा भगवान का इसमान होता रहे इस तरहे की आपकी अभिलासा बहुत ही सराहनिय है। जगत की अनित्यता, दुख रूपता और भयानकता का अच्छी तरहे ग्यान होने के बाद जगत के पदार्थों में आ सकती नहीं रहती। जब तक इन में नित्यता, सोख और रमनियता भास्ती है तभी तक इन में राग है। इसके लिए बार-बार संसार के भोगों में जन्व म्रत्यू जराव्याधि रूप दुख दोश देखना चाहिए तथा सत्संग, विचार और विवेक के द्वारा रमनियता, सुख और नित्यता का बोध करना चाहिए। वास्तम में ये सब विशे जिस रूप में दीखते हैं उस रूप में हैं ही नहीं। हमें अपनी मोह अच्छादित रष्टी के कान ही इनका स्वरूप यतार्थ नहीं दीखता। इसी से इन में फसावट हो रही है। जहर से भरे हुए नकली सोने के गढ़े के समान अत्वा सुखंदित इत्र आद वस्त्वों से डखी हुई विश्ठा के समान अत्वा सोने की खोली से मढ़े हुए जहरीले सर्प के समान अत्वा राक से डखी हुई प्रबल अगनी के समान संसार के विशे बार बार जलाने वाले हैं। इस प्रकार समझ कर तथा इनकी परवर्तन शीलता, छण भंगुरता, द्रश्टी भिद से अनकुल एबं प्रत्कुलता, व्योग सीलता, म्रत्यु मैता आद पर विचार करके इनसे मन हटाना चाहिए। इनका रूप जब ठीक ठीक समझ में आ जाएगा, तब इनमें से राग निकल कर अपने आप ही इनसे वेराग हो जाएगा। फिर जिस प्रकार जान वूज कर हम अफीम नहीं खाते, अगनी में हाथ नहीं डालते, साप को हाथ में नहीं लेते, विष्ठा को नहीं चूते, इसी प्रकार विष्यों से अलग हो जाएगे, इनमें प्रीत होना तथा इनहें गिरहन करना तो अलग रहा, इनका चिंतन भी हमें नहीं सोहावेगा। विष्यों की चर्चा भी खारी लगने लगेगी। प्यारे भक्तों, इसी प्रकार भगवान का इस मनन नहोने में भी प्रद जानकार भगवान के अथार्त तत्तो प्रभाव रहसे महमा और गुणों के ग्यान का अभाव ही है। स्री भगवान के एक भी गुण का रहसे, एक भी नाम की महमा, एक भी चरित्र का प्रभाव, एक भी शक्ती का तत्तो जान लिया जाए, अथवा एक भी रूप की जरासी भी जहांकी का ग्यान हो जाए तो फिर भगवान से छण भर के लिए भी चित न हटी फिर विश्यों में दुख दोश देखकर उनसे चित खटाने की आवस्यक्ता नहीं रहती अपने आप ही विश्यों में आसकती नश्ट हो जाती है जिस प्रकार सूर्य भगवान के ओदय होन असल बात तो यह है कि फिर उसकी तात्वे के दृष्टी में विश्यों का अस्तित्त ही नहीं रहता एक मात्र शचिदानंद घन भगवान की ही अखंड अचल सनातन अज अविनासी सर्व्यापनी सत्ता रह जाती है उसे फिर आनंद घन परमात्मा के सिवा और कुछ नहीं भास्ता इस अवस्ता में उससे परमात्मा का असली भचन अपने आप ही होने लगता है वास्तम में सूर्य और दीपक के उदाहन की तुन्ना परमात्मा के ग्यान और विश्यों के साथ नहीं हो सकती तथा समझने के लिए उदाहन दिया जाता है प्यारे भक्तों संसार के विश्यों का स्वरूप तथा परमात्मा की महमा को यथार्थ रूप से जानने के लिए सत्संग तथा भजन ही प्रधान साधन है वेरागिवान, सच्चे विरक्त, अनन्य भगवत प्रेमी और सम्यब दर्शी ज्यानियों के सत्संग से विश्यों की तथा भगवान की स्वरूप इस्तिती सुनने जानने में आती है फिर भजन करने से मलका नाश होने पर सुनी तथा जानी हुई बातों को हिर्दे ग्रहन करता है इसलिए जहां तक बन पड़े सरवस्य उत्याक कर भी भजन तथा सत्संग के लिए मनुस्य को पूरा प्रत्न करना चाहिए हर समय नाम जब कैसे हो इसके विशय में भाईजी लिखते हैं हर समय भगवान के नाम का जब हुआ करे इसका अपाय पूछा सो स्वाहविक नाम इसमन तो भगवान का महत जानने से ही होता है भगवान के नाम पर जितना जितना विश्वास प्रेम बढ़ता है उतना उतना ही नाम जप अधिक हो सकता है भगवान के नाम में बहूल होने में अभ्यास की कमी ही कान है परंत प्रधान कान तो विश्वास और प्रेम की कमी ही समझना चाहिए विश्वास तथा प्रेम भी भजन और सत्संग से ही होते हैं इसलिए सत्संग तथा नाम जब रूपी भजन का ही विशेस अभ्यास करना चाहिए भजन करते करते भगवान के नाम जब का अभ्यास करते करते विश्वास बढ़कर नाम जप में अपने आप ही प्रगती हो सकती है नाम जप में असली और नती तभी समझनी चाहिए जब नाम जप में भूल नहीं हो तथा एक एक नाम में ऐसा महान आनांद आवे कि जिसकी तुलना समराठपद की प्राप्ती से भी न हो सके तथा इतना प्रेम उपजे कि नाम इश्वान के साथ ही वो मांच अस्रूपात गदगद वाड़ी आद होने लगे प्रिशाद को यह वीडियो क्यासा लगा इसके बारे में कमेंट अवस्च करें इसे इस दुलव ज्यान को हिंदी में पढ़ने के लिए आप डेव साइट www.divvigyans.com पर भी जा सकते हैं अब प्रेम पूर्वक बोलिए राधे क्रिष्ण, राधे क्रिष्ण, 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 राधे, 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 स्याम, राधे, स्याम, स्याम, राधे, राधे